मैंने बोला था नंकल, संदीप सींग के बारे में, देखा, सच निकला, संदीप सींग एक फेक और झूटा इनसान है और यह बात आज सुशांत सिंग की फैमिली ने कन्फर्म कर दे, सन्दीप सींग की फैमिली संदीप सिंग को जानती भी नहीं थी संदीप सिंग जबरदस्ती अपने आप ही सुशान्त की फैमिली के बीच में घुसकर सुशान्त की मौत का फायदा उठाना चाह रहा था ये बात आज confirm हो गई है मैंने कल एक वीडियो बनाया था कि कैसे संदीप सिंग अपने बयानों से पलटा कैसे संदीप सिंग ने अलग-अलग चैनल के उपर अलग-अलग बयान दिये वो चीजें चैनल ने भी confirm की है वो चीजें वीडियो जो यूटूब पे जो वीडियो बनाये जा रहे हैं शुशान्त सिंग के लिए उसमें भी confirm की गई है और आज किसी एक न्यूज चैनल ने भी confirm किया है कि संदीप सिंग ने अपने बयानों को अलग-अलग करके बताया पहले संदीप सिंग बोलते थे कि वो शुशान्त की मौत के बाग उनके घर के उपर गए थे फिर वो दूसरे मीडियाम बोलते हैं वो घर के नीचे थे पुलिस ने उनके उपर नहीं जाने दिया संदीप सिंग ने जबरदस्ती सारे जो फॉर्मेल्टीज थी वो अपने अब क्योंकि शुशान्त की फैमिली आई नहीं थी तो सुशील बाबू अरे बंद मत करो वीडियो बना रहा हूं तुम वीडियो के बीच में आ गए हो आजओ आजओ अब तो जाओ अंदर अंदर जाओ यह म्यूजिक तो बंद कर लो थोड़ा हाँ सुरी तो अंदर जाओ भीया देख रहे गोंप रहे हो हाँ तो इससे पता चलता है कि संदीप सिंग जो बोल रहे थे उनकी कतनी और करनी में कितना फ़रक है संदीप सिंग की जो पिया टीम है तो उन्होंने संदीप सिंग के फोटोस जो हैं वो सुषांत के घर के बाहर अंदर हर जेंगे खीचे मीडिया में डाले और यहां तक कि संदीब सिंग ने ऐसा बताया कि सुषांत की जो family है उससे जादा सुषांत के close थे और असलियत यह है कि कई सालों से पिछले कई महीनों से सुषांत के touch में भी नहीं थे यहां तक कि उनकी family उनके फादर ने भी confirm किया है कि हम संदीब सिंग को इतना जानते नहीं थे तो फिर क्यों कर रहा है संदीब सिंग इतना आगे आके बाद की वो सुषांत के इतने करीब था कि उसे पता था कि सुषांत डिप्रेशन में है या नहीं है या हमारी जो इंडस्री है उसने उसके साथ कुछ गलत किया या सही किया क्यों कर रहा हूँ ऐसा वो सिर्फ ऐसा इसलिए कर रहा है ताकि वो ख़बरों में बना रहे वो न्यूज में आता रहे लोग जो बॉलिवुड के लोग जो है वो सोच रहे हैं कि संदीप सिंग से अगर वो बाते करेंगे या टच में रहेंगे तो शायद उनको क्लीन चिट मिल जाए तो संदीप सिंग का जो चहरा है वो साफ साफ लोगों के सामने आ गया है और इससे पता चलता है कि उन्होंने सुषांत की मौत का कितना फायदा उठाया उठाना चाहा या उठानी की कोशिश कर रह है तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब मैं यूटूब चैनल और ऐसी घबरे में आपको आगे भी देता रहूंगा बाए